अस्सलाम दोस्तों and welcome to Cric Reviewer show. आज के इस शो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि कराची Kings वर्सेस peshawar zalmi का मैच हुआ था। कराची Kings ने अपना पहला मैच खेला गद्दाफी स्टेडियम पर इस H B L P S L seven का। और, और, और जो ब्रेकिंग न्यूज़ जो है, जो हार्ट ब्रेकिंग न्यूज़ है कराची Kings के फैंस के लिए, वो मैं आखिर में दूंगा, अभी शुरू में नहीं दूंगा, ताकि फिर शुरू में ही कराची Kings के जो फैंस मुझे देख रहे हैं, जो मेरी वीडियो को देख रहे हैं, वो ताकि फिर मायूस ना हो जाए। इसलिए मैं लास्ट जो न्यूज़ है, जो सैड न्यूज़ है, breaking news, heart breaking news Karachi Kings के फैंस के लिए, वो मैं लास्ट में दूंगा, अभी मैं नहीं दे रहा। Back to the match. Peshawar Zalmi ने पहले बैटिंग करते हुए 194 का टारगेट दिया, जो एक निहायत से ज़्यादा एक हाई स्कोरिंग टारगेट है। और गद्दाफी स्टेडियम की पिच पर जैसी पिच थी उस पर थोड़ा बहुत थोड़ा सा डिफ़िकल्टी हुई थी चेस करने में, थोड़ी सी डिफ़िकल्टी पेश आई है कराची Kings को ये चेस करने में। लेकिन, लेकिन हमें तो पता ही था भाई, कराची किंग की बैटिंग बिल्कुल पथेटिक और पुअर बैटिंग है, इनकी वीक बैटिंग की है। ना शर्जील खान ने कुछ किया, ना babar azam ने कुछ किया। रनर अप बॉल खेल रहे थे, हर प्लेयर ने कराची किंग के रनर अप बॉल किया, बॉल खेला। जो क्लार्क जो अभी वापस आए हैं इंजरी से, उन्होंने भी रनर अप बॉल खेला, किसी ने भी कोई ढंग की खेली नहीं। और कराची Kings की टीम यही डिज़र्व करती थी कि ये H B L P S L seven में आगे नहीं जा सकते और H B L P S L seven में बैक टू बैक इनको इतने सेटबैक्स मिल रहे हैं, बैक टू बैक इनको इतनी हारें मिल रही है, बैक टू बैक इतनी लूजेस मिल रही हैं उनको, इतने डिफीट्स मिल रही हैं इनको, और बहुत ज़्यादा इसे कहते हैं heart breaking moments back to back हो रहे हैं कराची Kings के फैंस के लिए। कुछ लोग बोल रहे थे कि कराची Kings अच्छा कर देगा, बस जीत जाएगा कराची Kings, हर मैच जीतेगा लाहौर गद्दाफी स्टेडियम में जब शुरू होगा, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। कराची Kings की असल में मेहनत ही कुछ नहीं थी, अगर वो मेहनत करते, जान लड़ाते, do and die वाली सिचुएशन बन गई थी, लेकिन फिर भी उसमें कराची Kings ने कोशिश नहीं की। अगर कोशिश करते वो मारने की, जब वो मारेंगे ही नहीं, जब वो कोशिश ही नहीं करेंगे तो शॉट्स खुद ब खुद तो नहीं लग जाएंगे। अगर आप टुक करेंगे तो खुद ब खुद तो शॉट हवा में उड़कर सिक्स तो नहीं चला जाएगा, मेहनत करनी पड़ती है। लेकिन by the way Zalmi performance was very brilliant. Zalmi ने आउट क्लास करके रख दिया कराची Kings की टीम को, चाहे वो बैटिंग में, बॉलिंग में, फील्डिंग में, तीनों में आउट क्लास कर दिया है कराची Kings को। जैसे पहले किया था आउट क्लास नेशनल स्टेडियम कराची ने, वैसे ही आज Zalmi ने फिर से आउट क्लास कर दिया। Zalmi ने 194 का पहले तो इतना हाई स्कोरिंग टारगेट दिया, फिर डिफेंड भी आराम से कर लिया और एक मिनट भी नहीं लगा कि कराची Kings इस मैच में कराची Kings जीतने की पोजीशन में। लेकिन खैर, आप कराची Kings को तो इल्ज़ाम हम देंगे ही देंगे, सिलेक्शन पर भी इल्ज़ाम देंगे ही देंगे, लेकिन, लेकिन कराची किंग जो बैक टू बैक जो फाइव उनको रिसेंट जो डिफीट्स मिली हैं, उस वजह से उनका मोराल बहुत ज़्यादा डाउन था, उनका कॉन्फिडेंस लेवल जो है वो बिल्कुल डीप इन द सी था, बिल्कुल डीप था, बिल्कुल डाउन था उनका कॉन्फिडेंस लेवल, तो इस वजह से कराची Kings की टीम सही खेल ही नहीं पा रही थी। इतना प्रेशर था उनके ऊपर, इतना उनका कॉन्फिडेंस लेवल डाउन था, इतनी थकी थकी टीम लग रही थी, रनिंग में भी इतनी पुअर थी, फील्डिंग भी आज पुअर की कराची Kings ने, कैचेस भी इतने ज़्यादा ड्रॉप किए, मतलब कोई एग्रेशन नहीं नज़र आ रहा था, ना फील्ड में, ना बॉलिंग में, ना बैटिंग में। अगर आपके अंदर एग्रेशन नहीं होगा, अगर आपके अंदर एक एंथुजियाज्म नहीं होगा अपनी टीम के लिए, अपनी टीम के लिए एक जज्बा नहीं होगा, एक जुनून नहीं होगा अपनी टीम को जिताने के लिए, तो आप कैसे परफॉर्म कर सकते हो अच्छा, आप कैसे एक पावर हिटिंग कर सकते हो। आपके अंदर एक एक करंट सा दौड़ना चाहिए कि हमें बस अपनी टीम के लिए कुछ भी करना है। जैसे आज Zalmi के मोहम्मद Haris जो यंगस्टर है, उनके अंदर ऐसे एक इलेक्ट्रिसिटी के करंट की तरह, इलेक्ट्रिक करंट की तरह उनके अंदर दौड़ा था और आज वो मैन ऑफ द मैच का अवार्ड दिया गया उनको पीसीबी की तरफ से। और बहुत एक उन्होंने अच्छा एक इनिंग्स खेली, उन्होंने 49 रन्स बनाए उन्होंने 30 बॉल्स पर और अपने एक चांस को अवेल किया जो Zalmi ने उनको दिया चांस के भाई आप जाओ और खुल के खेलो। कामरान अकमल को बाहर बिठा दिया और मोहम्मद Haris जो यंगस्टर हैं, यही हमें पॉजिटिव इंटेंट चाहिए हर टीम की तरफ से, हमें ये पॉजिटिव इंटेंट चाहिए कि आप यंगस्टर्स को चांस दो। ये PSL है यंगस्टर्स के लिए, यंगस्टर्स को चांस देनी चाहिए, यंगस्टर्स को ही चांस मिलना चाहिए इस HBL PSL में, चाहे कोई सा भी HBL PSL हो, हर HBL PSL में यंगस्टर्स को चांस मिलना चाहिए। जैसे मोहम्मद Haris को चांस मिल रहा है, मोहम्मद Haris को भी चांस मिला और उन्होंने अवेल किया, अच्छे से अवेल किया, अच्छी अपनी टीम के लिए परफॉर्मेंस की, अपनी टीम को एक अच्छे टारगेट तक पहुंचाया। फिर नीचे अगर हम डीप चले जाएं तो बेन कटिंग ने भी आखिर में थोड़ी बहुत हिटिंग की, तो जिस वजह से इनका स्कोर 194 तक पहुंच गया। लेकिन एक्स्ट्राज भी बहुत ज़्यादा दिए कराची Kings की टीम ने, वाइड्स पे वाइड्स, नो बॉल पे नो बॉल वो करा रहे थे कराची Kings की टीम। तो इस वजह से बहुत ज़्यादा चीज़ें मैटर करती हैं आपकी बॉलिंग में, जो आपके लूप होल्स हैं बॉलिंग में, जो आपकी बैटिंग में लूप होल्स हैं, जो आपकी टीम में लूप होल्स हैं, जो आपकी सिलेक्शन में लूप होल्स हैं, एक एक लूप होल, एक एक होल आपको बहुत ज़्यादा मैटर करता है। एक एक लूप होल बहुत ज़्यादा जिसे कहते हैं मैटर करता है। अगर एक भी आपका एक भी एक भी किसी चीज़ में आपका निशाना चूक गया तो समझो मैच चूक गया, मैच भी आपके हाथ से निकल गया। तो इन्होंने तो इतनी सारी गलतियाँ की हैं, तो फिर कैसे आप डिज़र्व कर सकते हो इतना बड़ा टारगेट चेस करना। और पहली बात तो ये कि पिच में कुछ ज़्यादा कुछ था ही नहीं, मतलब कुछ ऐसी स्लोनेस थी नहीं कि आप 200 का टारगेट डिफेंड ही ना कर सको, ओ 200 का टारगेट चेज ही ना कर सको। जैसे Zalmi ने पहली इनिंग में कैसे बना लिए 194, उनके पास अगर स्लो पिच होती तो वो 194 बना ही नहीं सकते थे, वो 150 160 तक रुक जाते वो। और पहली बात तो ये कि पिच पिच तो पूरी फ्लैट थी, फ्लैट पिच का फ़ायदा उठाया Zalmi ने, लेकिन आ, कराची Kings ने फ्लैट पिच का फ़ायदा नहीं उठाया। कराची Kings का आज पहले मैच था दोपहर में, लोग समझ रहे थे चलो यार कराची Kings के बैक टू बैक पांच मैचेस रात में हुए तो अब दोपहर में हो सकता है अब जीत जाए, अब भी नहीं जीता, अब भी वही के वही परफॉर्मेंस का हाल है, वही के वही।
परफॉर्मेंस जा रही है कराची Kings की और कोई अब एक्सपेक्टेशन नहीं लगा सकते कराची किंग के फ़ैन अब तो बस आ, लेकिन क्वेटा ग्लैडिएटर्स के लिए ये थ्रेटनिंग है, बताऊं कैसे। मज़े की बात मैं आप लोगों को बता दूं कि कि बहुत ही ज़्यादा जिसे कहते हैं एक एक थ्रिल क्रिएट हो रहा है पॉइंट्स टेबल में, एक बहुत ही ज़्यादा जिसे कहते हैं ना एक इंटरेस्टिंग चीज़ पैदा हो रही है पॉइंट्स टेबल में psl 7 के। जैसे हमने देखा मुल्तान सुल्तान तो है ही फर्स्ट नंबर पे, सेकंड पे हम आ जाते हैं तो फिर आ जाती है लाहौर की टीम। लाहौर की टीम है 8 पॉइंट्स के साथ और इस्लामाबाद की टीम है 6 पॉइंट्स के साथ और फोर्थ पे क्वेटा है जो 6 पॉइंट्स के साथ है, उनका रन रेट पॉजिटिव में। लेकिन अभी Zalmi और कराची किंग की वो वाहिद टीम है जिनका जो रन रेट है वो नेगेटिव में है, मतलब माइनस में उनका रन रेट जा रहा है। लेकिन अगर Zalmi अपना एक और मैच जीत जाता है जो उनका अगला मैच होगा तो फिर बड़ी ज़्यादा मुश्किल हो जाएगी क्वेटा ग्लैडिएटर्स के लिए। और अभी क्वेटा ग्लैडिएटर्स का मैच है लाहौर कलंदर्स के साथ और अगर क्वेटा ग्लैडिएटर्स हार जाते हैं इस मैच को तो Zalmi के लिए बहुत ज़्यादा आसानी हो जाएगी। तो Zalmi यही दुआ करेगा भाई कि क्वेटा अपना ये मैच हार जाए। खैर देखते हैं अल्लाह ताला क्या चाहता है, कौन जीतता है कौन हारता है, तो ये अल्लाह ताला ही फैसला करेगा। और देखते हैं कि कौन सी टीम अच्छा परफॉर्म करती है, कौन सी टीम बुरा परफॉर्म करती है करती है। तो इंशाअल्लाह मैं क्वेटा और लाहौर की भी आपके लिए, आप लोगों के लिए जुड़े रहूँगा। जो मैंने वीडियो की शुरू में मैंने आप लोगों से बात की थी कि जो हार्ट ब्रेकिंग न्यूज़ है कराची Kings के फैंस के लिए वो यही है भाई, ऑफ कोर्स सबको पता है Karachi Kings is out of this PSL। सही है, यही है breaking news, bad news, heart breaking news Karachi Kings के फैंस के लिए कि कराची किंग की टीम हो चु-, हो चुकी है आउट HBL PSL इस वाले से। कॉम्बिनेशन सही नहीं बना, सिलेक्शन सही नहीं हुई, गई टीम, गए बाहर गई टीम। जो हाल लाहौर कलंदर्स का होता था ना PSL 3 में, PSL 4 में, वो हाल अब कराची Kings का। खैर लाहौर कलंदर्स का तो इतना भी बुरा हाल नहीं होता था, कम से कम 6 पॉइंट्स तो वो ले ही लेते थे किसी ना किसी तरीके से। लेकिन अब कराची Kings के सिर्फ 4 मैचेस बाकी हैं, अगर वो 4 के 4 भी जीत जाते हैं किसी ना किसी तरीके से, मिरेकल ही हो जाएगा कि अगर वो 4 के 4 आखिरी के मैचेस जीत गए और फिर भी अगर क्वालिफाई करके, खैर ये तो नहीं हो सकता, कोई भी टीम 8 पॉइंट्स के साथ क्वालिफाई नहीं कर सकती, बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाएगा अगर आप 8 पॉइंट्स के साथ क्वालिफाई करो, क्योंकि जितनी हाई कॉम्पिटिटिव टीम्स खड़ी हुई हैं आगे, जो सबसे नीचे पे जो कराची है, बाकी जो ऊपर की जो आप 5 टीम्स देख लें वो हाईली कॉम्पिटिटिव टीम्स हैं, इन बहुत ज़्यादा मतलब अच्छा परफॉर्म कर रही है टीम्स, तो कराची Kings के लिए बहुत मुश्किल है। कराची Kings के लिए कंपटीशन बहुत ज़्यादा, इसलिए इसलिए भाई आप लोग सोच लें, माइंड बना लें अपना। कराची Kings के फैंस को मैं मुखातिब होकर बोल रहा हूँ, कराची Kings के फैंस को बोल रहा हूँ मैं कि Karachi Kings is out of this PSL। ये थी मैं आज की वीडियो पर, लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, टिप्स फ्रेंड्स और क्रिकेट सॉन्ग के साथ जरूर शेयर कर दीजिएगा और सब्सक्राइब के बराबर में बेल आइकन भी जरूर प्रेस कर दें। अल्लाह हाफिज़।